हेलो दोस्तों, polytechnic Learning77 classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि polytechnic यानी कि Jeecup को जो एग्ज़ाम होता है, जो 2022 में अब एग्ज़ाम होगा, उसमें या फिर polytechnic में कितनी ब्रांचें या trade होती हैं, इसमें polytechnic को करने में कितनी fees लगती है और इसको करने में कितना समय लगता है, यानी कि कितने वर्ष का कोर्स होता है ये, और फॉर्म वगैरह इसका कब आता है। इसके साथ साथ दोस्तों मैं और भी कुछ एडिशनल चीज़ें बताऊंगा, जैसे scholarship वगैरह कितनी आती है, ठीक है, और गवर्नमेंट प्राइवेट कितने कॉलेज वगैरह होते हैं, सारा का सारा मैं इसी वीडियो में टॉपिक क्लियर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छी तरीके से देख देखें, ठीक है, ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इसमें कितनी branch और trade होती हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि polytechnic में जो branch या फिर trade कितनी होती हैं। तो जो मोस्टली हम लोग ब्रांचों के नाम सुनते हैं दोस्तों, यही ब्रांचों के नाम सुनते हैं, mechanical engineering, electrical engineering, civil engineering, computer science engineering, electronics engineering. इसके अलावा भी बहुत सारी ब्रांचें होती हैं। मैं उन सारी ब्रांचों को आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिएगा सारी कौन-कौन सी ब्रांचें होती हैं। तो सबसे पहले देखते हैं। तो दोस्तों आप ये देख लीजिए, ये सारी ब्रांचें होती हैं, chemical engineering, chemical technology, fertiliser, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग। सिविल इंजीनियरिंग के भी दोस्तों कई सारे होती है। जो सिविल इंजीनियरिंग, एक तो हमारी प्योर सिविल इंजीनियरिंग होती है, एक होती है जिसमें इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन कंट्रोल के बारे में बताया जाता है, ठीक है। एक हमारी होती है computer science engineering, computer science में भी, भी कई सारी ब्रांचें होती हैं। डेयरी इंजीनियरिंग होती है, diploma in plastic mould technology, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग होती है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और सारे भी ब्रांचें होती हैं, जैसे इंडस्ट्रियल कंट्रोल, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग होती है। इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में एक advance micro processor and interface, ठीक है, micro electronics, modern consumer and electronics air appliances, food technology, information technology, instruments and control technology, leather technology. दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये मैकेनिकल, मैकेनिकल में भी बहुत सारी ब्रांचें होती हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। कौन सी प्रोडक्शन एक होती है, मेंटेनेंस होती है, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, ठीक है, केवल एक कैड की स्पेसिफिक branch भी होती है दोस्तों, ऑटोमोबाइल होती है। तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। पेंट होती है, पेंट टेक्नोलॉजी, तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि आपको कौन सी trade पसंद है। दोस्तों ये कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कमेंट, आपको कौन सी branch पसंद, branch पसंद है और आप किस branch से polytechnic करना चाहते हैं या फिर करने करेंगे, ठीक है। तो मैं उसके बारे में भी आपको स्पेसिफिक, अगर आप केमिकल से करना चाहते हैं, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, तो मैं स्पेसिफिक branch क्या स्कोप है उसका, उसमें कितना टाइम लगता है, कितना कोर्स होता है, कितनी किताबें लगती हैं, क्या-क्या आपको पढ़ना पड़ता है, तो वो उसके लिए भी मैं पर्टिकुलर आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा दोस्तों, ठीक है। तो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर दोस्तों बताइएगा कि आप किस branch से polytechnic करना चाहते हैं या फिर आप करेंगे, ठीक है। तो ये ज़रूर सभी लोग कमेंट्स में, बाकी आप लोग अगर चाहें तो इसके स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। ये सारी ब्रांचें होती हैं polytechnic से रिलेटेड, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों बात करते हैं कि polytechnic में कितनी fees लगती है और कितना समय लगता है। तो सबसे पहले तो देख लीजिए कुछ चीज़ें आप यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, नहीं तो आप बेवजह फिर कंफ्यूज होंगे, फिर कहेंगे सर आपने गलत बता दिया या फिर आ, कोई दूसरी जगह की वो ऐसा कह रहा था। तो सबसे पहले तो आपको समझ लेना, यहाँ पर मैंने लिखा है पंद्रह से पच्चीस हज़ार रुपये लगते हैं प्रतिवर्ष। कैसे लगते हैं और भी समझ लीजिए, इससे ही ज़्यादा भी लगते हैं, मैं दोस्तों आपको बता दूँ। अगर दोस्तों सबसे पहले तो समझ लीजिए polytechnic में दोस्तों तीन प्रकार के कॉलेज होते हैं, ठीक है। एक तो हमारे होते हैं गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, दूसरे हमारे एडेड कॉलेज होते हैं और तीसरे हमारे प्योर प्राइवेट कॉलेज होते हैं। तो दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेज की जो fees होती है वो लगभग चौदह हज़ार रुपये होती है। मैं ये fees केवल आपकी जो fees ये होती है दोस्तों, ये मैं आपकी प्रतिवर्ष के हिसाब से बता रहा हूँ, यानी कि दो सेमेस्टर की fees होती है पंद्रह, लगभग चौदह हज़ार कुछ रुपए, यानी कि लगभग पंद्रह हज़ार रुपये होती है अगर आप गवर्नमेंट polytechnic से polytechnic कर रहे हैं, डिप्लोमा करेंगे तब, ठीक है। अगर बात करते हैं दोस्तों इसके साथ साथ जो हॉस्टल वगैरह की जो fees होती है दोस्तों वो अलग पड़ जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों हमारी एडेड कॉलेज की, तो एडेड कॉलेज की जो fees होती है दोस्तों उनके ऊपर डिपेंड करता है, लगभग वो बीस से पच्चीस हज़ार के बीच रहती है, ठीक है। गवर्नमेंट कॉलेजों में देखिए क्या होता है कि हो सकता है आप अगर ये कुछ टाइम बाद वीडियोस देखें तो हो सकता है fees आपकी थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाए। तो लगभग मैंने एक अराउंड दे दिया कि टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड के अराउंड आपकी गवर्नमेंट कॉलेज की रहेगी, twenty two twenty five thousand के अराउंड आपकी एडेड कॉलेज की रहती है। प्राइवेट कॉलेज में दोस्तों अराउंड आपकी फोर्टी थाउजेंड का रहती रहती है। बाकी ये डिपेंड करता है कि वो कॉलेज आपसे कितनी fees वसूल पा रहा है, वो भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो इस चीज़ का आप दोस्तों ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कितना समय लगता है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं, ठीक है, जो polytechnic को दोस्तों करने में मैक्सिमम तीन ईयर्स और मिनिमम वन ईयर लगता है। इतना समझ लीजिए कैसे, देखिए बहुत सारे ऐसे जो डिप्लो polytechnic यानी कि डिप्लोमा के जो कोर्स होते हैं वो वन ईयर के भी होते हैं। कुछ कोर्सेज जैसे अगर आप प्योर करेंगे, यानी कि अगर आप टेंथ के बाद फॉर्म डाल रहे हैं, ट्वेल्थ के बाद भी डालें, अगर आप लेटर एंट्री से जा रहे हैं तो दोस्तों आपको केवल दो साल लगेगा। अगर आप ऐसे जा रहे हैं डायरेक्ट तो आपको मैक्सिमम तीन ईयर्स लगते हैं। और अगर और भी ऐसे कई सारे कोर्स होते हैं जिसमें आपको वन ईयर भी लगता है, तो इसमें मिनिमम जो टाइम होता है वो वन ईयर का और मैक्सिमम टाइम थ्री ईयर्स का होता है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों दोस्तों बात करते हैं कि इसका फॉर्म वगैरह कब आता है। तो दोस्तों इस समय जो इसका फॉर्म है वो जनवरी से फरवरी के बीच आता है। 2021 में भी हमारा लगभग फरवरी के बीच आया था। दो हज़ार उन्नीस बीस की बात करें तो लगभग 2020 में भी ऐसा ही आया था फॉर्म। इसकी जो लास्ट डेट होती है, ये लगभग फॉर्म हमारा जन, जुलाई तक दोस्तों कम से कम इसकी लास्ट डेट रहती है कि इसमें डेटें बढ़ती भी रहती हैं और भी ज़्यादा चली जाती हैं। तो लगभग ये जनवरी फरवरी से लेकर के जो जैसे ही फॉर्म आ जाता है, फॉर्म के कम से कम चार से पाँच महीने तक डेट चलती है, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जो फॉर्म की fees होती है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा नहीं होती है, लगभग ढाई सौ रुपये होती है फॉर्म की fees होती है, ठीक है। और बात करें scholarship की, तो दोस्तों scholarship जो होती है polytechnic में वो भी डिपेंड करती है कि आप किस कॉलेज और किस branch से कर रहे हैं। बाकी scholarship से रिलेटेड और भी कोई भी जानकारी हो तो प्लीज़ आप कमेंट्स में, आपको जानकारी चाहिए, ठीक है, आपको जानकारी लेनी है तो प्लीज़ कमेंट्स में भी बता दीजिएगा। कोई भी किसी प्रकार का डाउट हो, किसी प्रकार की आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं polytechnic से रिलेटेड, किस प्रकार से आप जॉब लें, कौन सी branch आपके लिए बेस्ट रहेगी, कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके कमेंट्स का ज़रूर इंतजार करूंगा और उसी के अनुसार मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता रहूँगा। कोई भी डाउट हो ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर polytechnic से जुड़ी हर एक चीज़, चाहे वो सेमेस्टर क्लासेस हों, सेमेस्टर एग्जाम के अपडेट हों, polytechnic से जुड़ी अपडेट हो, polytechnic से रिलेटेड एंट्रेंस एग्जाम, सारी यहाँ पर अपडेट और न्यूज़ दी जाती है। दोस्तों सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को लाइक एंड शेयर करें, वीडियो को भी लाइक एंड शेयर करें, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं मुझसे तो इंस्टाग्राम से मैंने डिस्क्रिप्शन पे अपने इंस्टाग्राम की लिंक भी दे रखी है और टेलीग्राम की, वहाँ से जुड़ करके आप pdf वगैरह जो भी बुक वगैरह या इंपॉर्टेंट नोट्स की pdf है वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you दोस्तों।